हे गाईज गुड मॉर्निंग विल्कम तो मैं मिनी व्लोग तो आज है होली और आप सभी को में तरफ से हैपी होली और मैं आज के दिन बहुत ही ज़्यादा है एकसाइटेड हूं होली खेलने के लिए बट अभी खाना पीना जो बनता है उसको अच्छे से बना लेते हैं फिर हम हूली खेलेंगे तो अभी मैं अपने दादा जी को खीर देने जा रही हूं क्योंकि उन्हें खीर भी बहुत पसंद है मैं खीर दे के आही रही थी कि मैंने देखा हम लोगों को सबसे पहले कलर लगाने हमारी पडोस की बड़ी मम्य आया थी जिन्होंने ऐसा कलर लगाया कि पूछोई मत उन्होंने मेरे भाई दोनों भाईयों को कलर लगाया मेरे बहान को कलर लगाया मेरे मम्मी को भी कलर लगाया लेकिन मेरी मम्मी ने भी उनको एकदम चुड़ायल बना दिया और लास्ट में उन्होंने मुझे भी कलर लगाया वो भी रेड कलर का एकदम बू तो मेरी बेहन ने मेरी ममेहन मेरी लगाया फिर मैं को मानिकाली थी तो मैंने टीका भी लगाया और उनकी गालपे गुलाल भी लगाया और उनका पैड्चु के अशिर्वात भी लिया होली खेलने के बाद हम लोगों ने थोड़ा स्पानी से होली खेला फिर हम लोगों ने डिसाइड किया कि हम लोग डान्स करेंगे और हमें होली खेलने के बाद नाना के हाँ भी जानना था तो हम नाना के हां आगे और यहां आने के बाद हम लोगों ने देखा कि यहां पहले से एकदम धुआदाड होली ओल रहे थी तो हम लोगों ने भी यहां पर भी अच्छे से होली खेली पानी से खेली कीचर से खेली बड़े भाईया लोगों को एकदम पकड़के एकदम कीचर में लोटा दे रहे थे होली खेलने के बाद हम लोगों का बुराई हर्शन हो गया था हम लोग एकदम गीले गीले हो गया थे कीचर से लगपत तलपत फिर हम लोगों ने बाहर अपना बाल दूला और एक एक करके हम लोगों ने नहाया फिर हम लोगों ने खाना खाया क्योंकि हम लोगों सुभा से और हम लोग एक दम परशान हो गए थी इसलिए मैंने रात का व्लॉक नहीं सूट किया था तो आज के लिए टाय मिलता है ना एक लॉक में तब तक के लिए बाई बाई